तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस प्रकार आप एक Motivational पोस्टर को बना पाएंगे, वो भी प्रोफेशनल तरीके से, और अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी अपलोड कर पाएंगे, और ये बहुत ही अच्छा बनेगा। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको पूरा वीडियो लास्ट तक देखना पड़ेगा। मैं Manish Kumar Sharma आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, चलते हैं इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे इस पोस्टर को क्रिएट करना है, कैसे एडिट करना है। तो चलते हैं चलते हैं फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, पोस्टर बनाने के लिए आपको एक ऐप का यूज़ करना पड़ेगा जिसका नाम है पिक्सल लैब, ठीक है। ये आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, जाकर वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोगो भी देख सकते हैं यहाँ पे पिक्सल लैब का, ठीक है। मैं यहाँ पे इसको ओपन कर लेता हूँ। ऐसे मैंने ओ यहाँ से मैंने इसको ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद इसको आप, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ, ठीक है। आप इसको फॉलो ज़रूर करिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं प्लस का निशान दिख रहा है आपको, ठीक है। तो यहाँ से प्लस पे आपको क्लिक करना है और फ़ोटो को ले लेना है, ठीक है, जो आप फ़ोटो लगाना चाहते हैं अपने मोटिवेशनल वीडियो में। तो मान लीजिए मैं ये सोनू सूद का फ़ोटो लेना चाहता हूँ, तो यहाँ से मैं इसको क्रॉप कर लूँगा, ठीक है। आप क्रॉप कर लीजिएगा साइज अनुसार, ठीक है। यहाँ से मैं इसको क्रॉप कर लिया मैंने। क्रॉप करने के बाद इसको अपना पूरा फुल कर देना, ठीक है। मैंने कुछ इस प्रकार से कर दिया। करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे यहाँ पे देख सकते हैं बीच वाला ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको स्किप करना है इधर, और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कलर का ऑप्शन, इस पर कलर पे आपको क्लिक करना है और इसको इनेबल करना है आपको, ठीक है। इनेबल करने के बाद ये कुछ आपका रेड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ग्रेडिंग का ऑप्शन दिया गया है, इस पे ग्रेडिंग पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्लस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक, क्लिक कर दिया मैंने प्लस पे। प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे कुछ यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पे कलर पे क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको पूरा ब्लैक कर देना है आपको, ठीक है। यहाँ पे ब्लैक कर दिया मैंने। करने के बाद यहाँ पे इस वाले वाइट पे क्लिक करना है आपको, ठीक है। और यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है, ठीक है। फिर यहाँ पे फिर फिर से यहाँ पे प्लस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ब्लैक पे तो हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे वाइट पे क्लिक करना है और यहाँ पे कलर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से यहाँ पे इस वाले ऑप्शन को यहाँ पे सबसे लास्ट में कर देना है और इसको ओके कर देना है, ठीक है। ओके करने के बाद इसको थोड़ा सा इधर साइड में आपको यहाँ पे अपने अनुसार आप देख लीजिएगा जितना आप रखना चाहते हैं, इसको बढ़ा लीजिएगा और इसको ओके कर दीजिएगा, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से आपका ये ब्लैक हो जाएगा नीचे से, ठीक है। तो मुझे और थोड़ा सा ब्लैक करना है नीचे से, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पे थोड़ा सा इधर और ब्लैक कर देता हूँ और इसको थोड़ा और यहाँ पे कुछ यहाँ से आपको बीच में दोनों को अपना एडजस्ट कर लीजिएगा अपने अनुसार, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से आपका बन चुका है, ठीक है। अब इसको होने के बाद यहाँ पे इसको डन कर देना है, यहाँ से हो चुका है। अब यहाँ पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे इसको लॉक कर देना है। यहाँ पे लॉक का ऑप्शन दिया है, इस पे दोनों को यहाँ पे लॉक कर देना है, यहाँ पे फ़ोटो को लॉक करना है, ठीक है। मैंने लॉक कर दिया। अब इसको फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे और कुछ इस प्रकार से आपका बन जाएगा पोस्टर, ठीक है। पोस्टर बन चुका है। अब हम यहाँ पे आपको कुछ लिखना है, ठीक है, कुछ शायरी या Motivational shayari जो भी आपको लिखना है यहाँ पे लिखना है, ठीक है। फिर से प्लस पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे टेक्स्ट का ऑप्शन है, इस पे टेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पेंसिल का ऑप्शन आ चुका है, यहाँ पे पेंसिल पे आपको क्लिक करना है, फिर से पेंसिल पे, और यहाँ पे एक शायरी को आपको लिख देना होगा, ठीक है। तो मैंने पहले से शायरी को कॉपी करके रखा है तो मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ, मैंने लिख दिया, ठीक है। लिखने के बाद यहाँ पे मैं एक विराम इसको दे देता हूँ, दे दिया। अब इसको थोड़ा सा लेटर भाई सजा देते हैं हम इसको, ठीक है, कि देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा। इसको मैं थोड़ा सा सजा देता हूँ और ये मेरा कुछ इस प्रकार से हो चुका है, ठीक है। अब मैं थोड़ा फिर से इसको थोड़ा और सजाता हूँ, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से मैंने इसको कर दिया, ठीक है। और इसको थोड़ा सा आप साइज बढ़ा लीजिएगा, ठीक है। बढ़ाने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, ए पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे ए का ऑप्शन दिया है, इस पे ए पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा फॉन्ट का ऑप्शन, इस फॉन्ट पे क्लिक करिएगा और यहाँ से आप जो फॉन्ट आपको अच्छा लगे यहाँ से आप फॉन्ट को सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं ये वाला फॉन्ट को सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको मैंने ओके कर दिया, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से आपको दिखेगा, ठीक है। लेने के बाद यहाँ पे हमको अब क्या करना है, इस टेक्स्ट को कलर कैसे करना है, ठीक है। तो कलर करने के लिए यहाँ पे आपको इधर स्किप करना होगा, यहीं पे आपको स्किप करना है इधर साइड में, ठीक है। यहाँ पे आपको कलर का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, इस कलर पे क्लिक करना है आपको, ठीक है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जितना पार्ट कलर करना है उस पार्ट को आप सेलेक्ट कर लीजिए पहले तो। तो मैं यहाँ पे ज़िंदगी की सेलेक्ट कर लिया मैंने और यहाँ पे मैं ऊपर आता हूँ और इसको ग्रीन कर देता हूँ, ठीक है। कुछ इस प्रकार से ग्रीन हो चुका है। जो लेटर को कलर करना है उसको आप पहले सेलेक्ट करके रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको भी इसको रेड कर देता हूँ मैं। करने के बाद फिर मैं इधर साइड में आता हूँ और इसको मैं येलो कर देता हूँ। तो कुछ इस प्रकार से मैंने येलो कर दिया। अब मैं नीचे आता हूँ, नीचे आने के बाद यहाँ पे मैं सेलेक्ट करके एक कोई और कलर ले लेता हूँ। तो यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके आप एक कोई कलर ले सकते हैं। तो यहाँ से मैंने ओके कर दिया और यहाँ पे मैंने ब्लू कर दिया और मैं इसको फिर से एक और कलर दे देता हूँ। यहाँ से मैं इसको एक और कलर दे देता हूँ यहाँ से मैं। तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से मेरा एक कलर से पूरा टेक्स्ट लिख चुके हैं, ठीक है। तो आप इससे भी अच्छा टेक्स्ट को लिख कर और बड़े लॉन्ग लॉन्ग शायरी भी लिख सकते हैं और इसको थोड़ा जूम आउट जूम इन करके थोड़ा सा साइज छोटा करके आप रख सकते हैं और इससे अच्छा भी आप बना सकते हैं। अगर आप भी लगाना चाहते हैं, अगर आपके पास watermark नहीं है, बनाना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उसमें आपको बताया गया है कि किस प्रकार watermark को बनाते हैं अपने चैनल के नाम का। तो मैं पहले से बना कर रखा हूँ, मैं उसको इंसर्ट कर लेता हूँ इसमें। तो इंसर्ट करने के लिए यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करना होगा।
क्लिक करने के बाद यहाँ से मैं नीचे आता हूँ, कुछ इस प्रकार से आने के बाद यहाँ पे मैं पीएनजी watermark रखा हूँ तो इस पर क्लिक करूँगा और मैं इसको डन कर लूँगा, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से मेरा watermark यहाँ पे आ चुका है। तो मैं एक यहाँ पे लगा लूँगा अपने चैनल का watermark और यहाँ पे एक मैं इसको डुप्लीकेट एक और करना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे पेंसिल पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे इस पर क्लिक करिएगा और ये आपका डबल हो जाए यहाँ पे। और यहाँ पे जो जो आप लिखना चाहते हैं तो साइड साइड में अपना लिख सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक भी, इंस्टाग्राम का भी आईडी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आप एक Motivational पोस्टर को बना सकते हैं।
तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।